हेलो गाइस, सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे और जबरदस्त होंगे। कुछ न्यूज़ेस निकल के आई हैं, मतलब कुछ सूचनाएं आपके सामने निकल के आ रही हैं यूपी ट्रिपल एस सी आयोग को लेकर के और यूपी की कुछ परीक्षाएं हैं उनको लेकर के। कुछ सुर्खियों में आई हैं, कुछ सुर्खियां ताजा हुई हैं, कुछ सुर्खियां नहीं हुई हैं। जो आपके सामने आई हैं वो मैं रख रहा हूं। यूपी ट्रिपल एस सी और आपका जो कांस्टेबल के माध्यम से, मतलब जो कांस्टेबल है आपका, उसमें कौन कौन सी वैकेंसी आ रही है, थोड़ा सा उस पर नजर डालते हैं। जो आपको आ, मतलब जो एक न्यूज मिली है उसके बारे में बात करेंगे कि किस विभाग में कौन सी भर्ती आने वाली है। और उसके बाद दूसरा जो हमारा पॉइंट रहेगा वो ये वाला रहेगा, एक न्यूज निकल के आई है कि सभी आयोग व चयन बोर्ड बताएं मार्च 2024 तक कितनी भर्तियां करेंगे। और आपको पता होगा कि अभी हाल ही में जो यूपी डबल एस सी के भाई साहब सचिव हैं आपके, उनको मुख्यमंत्री जी ने बर्खास्त कर दिया है। तो अभी क्या होने वाला है, क्या असर पड़ेगा परीक्षा पे, थोड़ी सी उस पर भी बात कर ली जाएगी। पहले इधर देखते हैं, ये जो आपका इंपॉर्टेंट है, कारागार विभागों में, कारागार विभाग में 3504 पदों पर जल्द होंगी भर्ती, ऐसा कहना है आपके उत्तर प्रदेश सरकार का। और उत्तर प्रदेश सरकार क्या कह रही है जरा देखिएगा, इसको थोड़ा सा पढ़ते हैं फिर आगे चलते हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कारागार प्रशासन एवं सुधार विभाग में खाली पदों को भरने के निर्देश दिए। वर्तमान में इस विभाग में समूह का से लेकर के समूह घा तक 3504 पदों पर रिक्त, 3504 पद रिक्त हैं। इसे सीधी भर्ती व विभागीय प्रोन्नति के जरिए भरा जाना है। सीधी भर्ती और विभागीय प्रोन्नति करके भी भरेंगे, मतलब ये 3500 वैकेंसी, इसमें पहले तो विभाग की प्रोन्नति करेंगे, तो भाई साहब जो लोग वहां पे हैं वहीं आकर के भर जाएंगे, थोड़ा बहुत इसमें बचेगा, मतलब ये 3504 पूरी ओपन नहीं होने वाली है, बाकी आधे अंदर से ही भरे जाएंगे, कुछ आपके जो बचेंगे वो बाहर से भरे जाएंगे अगर बचेंगे तो। इसे सीधी भर्ती व विभागीय प्रोन्नति के जरिए भरा जाएगा। हालांकि राज्य सरकार ने तीन दिन पहले इस विभाग में दो आईपीएस अधिकारियों को स्थायी तैनाती दी है, जबकि तीन आईपीएस को अतिरिक्त प्रभार सौंपा है। हाल ही में एक उच्च स्तरीय बैठक में अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को बताया कि वर्तमान में विभाग में समूह का से का के एक सौ छप्पन पद हैं, इनमें से 107 पद रिक्त हैं। इसी तरह समूह खा के 738 में से 326 पद खाली हैं। समूह गा और घा में क्रमशः दस हजार पांच सौ तैंतालीस और छह सौ बयासी पद हैं, जिसमें क्रमशः 2808 और दो पद खाली हैं। मतलब एक जो आपका 10,543 में उसमें 2808 और छह सौ बयासी वाले में दो पद खाली हैं। ऐसे में वर्तमान में 12,119 में से आठ हजार सात सौ उनहत्तर पद पर कर्मी तैनात हैं, जबकि शेष पद खाली हैं। इसी तरह जेल वार्डर के अठहत्तर सौ पंद्रह पद खाली पदों में से दो हजार अड़सठ पद खाली हैं। इस संबंध में विभाग ने उत्तर प्रदेश भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को पत्र लिखा गया है। इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया में मई 2024 में शुरू हो सकती है। मई 2024 बताया कि इसमें आपकी मई 2024 में यह प्रक्रिया शुरू हो सकती है, ठीक है ना। कौन सी प्रक्रिया बोलेंगे सर? ये जो भर्ती आई है मई तक, आपका अप्रैल चल रहा है, अप्रैल मई, मई में इसका मतलब आना संभावित है। उसके बाद कह रहे हैं कि जेल के अस्पतालों में चिकित्सा अधिकारियों के एक सौ तिरपन में से 36 पद खाली हैं। इन पदों पर तैनाती चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से की जाती है। इसी तरह फार्मासिस्ट के एक में खाली है, एक सौ उनचास में नवासी पदों पर भर्ती के लिए उम्र अधीनस्थ सेवा का चयन आयोग को पत्र भेजा गया है। उत्तर प्रदेश, सॉरी उम्र नहीं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को क्या भेजा गया है, कह रहे हैं पत्र भेजा गया है ताकि ये जल्दी से भर्ती करा पाए। तो ये पैंतीस सौ चार पे कह रहे हैं ये मई में भर्ती कराएँगे। अब देखिए, कह तो ये बहुत दिन से रहे हैं, 2022 से कह रहे हैं कि भैया कांस्टेबल जो कभी सैंतीस हजार निकाल रहे हैं, कभी चालीस हजार निकाल रहे हैं, लेकिन आई अभी तक नहीं है। अब इसका इंतजार करते हैं कब तक आती है। इन्होंने बोला मई तक आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं, एक और न्यूज आपके सामने निकल के आ रही है जो कि आपसे रिलेटेड है, वीडियो वालों से भी रिलेटेड है और जो आपके शिक्षक हैं उनसे भी रिलेटेड है और जो आपके जो अदर यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू जो एग्जाम होते हैं उनके लिए भी रिलेटेड है। थोड़ी सी चर्चा करते हैं इस पे भी। सभी आयोग व चयन बोर्ड बताएँ मार्च 2024 तक कितनी भर्तियाँ करेंगे। शासन ने सभी आयोगों और चयन बोर्ड को भेजा पत्र, भर्ती को लेकर मिशन मोड पर आई प्रदेश सरकार। भाई साहब ऐसा लग रहा है जैसे कल वैकेंसी आ जानी है, प्रदेश सरकार एकदम मिशन मोड पे आ चुकी है। मतलब समझ रहे हैं ना आप कि मिशन मोड ये 2000 क्या बोलते हैं, 2022 से ये मिशन मोड पे ही चल रहा है। अभी 2023 आ गया, 22 क्या उससे पहले ही से ही ये मिशन मोड पे चल रहे हैं। अभी इतना मिशन मोड पे आ गए कि इन्होंने सचिव को बर्खास्त कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिएगा, कह रहा है सरकारी विभागों में भर्तियों को लेकर प्रदेश सरकार को सक्रिय, प्रदेश सरकार की सक्रियता बढ़ गई है। ठीक है ना। शासन ने सभी आयोगों और बोर्डों के सचिवों में सचिवों से सूचना मांगी है कि वह मार्च 2024 तक भर्तियाँ करेंगे। मार्च 2024 तक भर्तियाँ करेंगे। अच्छा जी, उसी टाइम आपका वो भी आ जाएगा, इलेक्शंस वगैरह भी। उसके बाद कह रहे हैं उसकी संभावित संख्या ईमेल पर तत्काल उपलब्ध करा, उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। निर्देश मिलने से सभी बोर्ड आयोग के सचिवों के आनन फानन में मंगलवार शाम तक इसकी सूचना शासन को भेज दें। ये खूब साफ नहीं आया है, आगे बढ़ते हैं। शासन से जारी इस आदेश को लोकसभा चुनाव 2024 से जोड़कर देखा जा रहा है। बिल्कुल देखा जाएगा भाई, 2024 तक आप निकाल रहे हो, मार्च 2024। अच्छा जी, उसके बाद कह रहा है असर है, आसार है कि कुछ दिनों में कई भर्तियों का विज्ञापन आएगा। डेट भी बता देते तो और अच्छा रहता। 3 अप्रैल को विशेष सचिव मदन सिंह गब, आ, क्या नाम है इनका, आगे का कुछ नाम है जो इसमें दिख नहीं रहा है, ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, बेसिक शिक्षा परिषद, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड और विद्युत सेवा आयोग के सचिवों को भर्ती की सूचना उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। इन्होंने ईमेल पर यह सूचना एक प्रारूप पर मांगी है कि निर्देश मिलने, आ, मिलते ही सभी सचिवों ने अप्रैल से जून, जुलाई से सितंबर, अक्टूबर से दिसंबर और जनवरी से मार्च 2024 तक होने वाली भर्तियों से संभावित चयन की डैश भेजे कुछ लिखा हुआ है, भेज दी गई है। अच्छा, कुछ मतलब सूचना भेजी गई होगी सर, यहां से दिख नहीं रहा है, हो सकता है दूर से और दिख रहा हो। कह रहा सरकार को इस सक्रियता को देखते हुए उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में तभी लंबित असिस्टेंट प्रोफेसर के कुछ पद हैं यहाँ पे, शायद 1017 पद लाइक कुछ इसी तरह से हैं, पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होने के आसार हैं। आयोग में अध्यक्ष का पद रिक्त है, लेकिन एक सदस्य के चयन होने से कोरम पूरा हो जाएगा और भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अच्छा, एक सदस्य के चयन के लिए आवेदन लिया जा चुका है, ब्ला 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 बहुत सारी चीजें इन्होंने यहां पे लिखी हैं। शिक्षकों के इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर भर्तियां लंबित हैं, ठीक है ना। तो ये पूरा साफ दिख नहीं रहा है, जहां से भी ये कटिंग निकाली गई है पूरी पूरी तरह से साफ नहीं आ रही है। मतलब इतना ज्यादा, मतलब इतना ज्यादा एकदम मिशन मोड पे आ गए हैं कि इन्होंने अपने सचिव को बर्खास्त कर दिया है। इसका साफ सीधा प्रभाव वीडियो के एग्जाम पे देखने को पड़ सकता है कि यार कहीं ऐसा ना हो इनके, देखिए जब तक साइन नहीं होंगे तब तक कोई एग्जाम नहीं होना है आपका। तो वीडियो का एग्जाम ये तो है कि यार आपका आएगा, हंड्रेड परसेंट होना निर्धारित है। मे भी हो सकता है कि वीडियो का एग्जाम इसी महीने आपका, मतलब लास्ट महीने आपका अप्रैल लास्ट में हो सकता है आपकी डेट आ जाए और मई, मई वगैरह में करा दें, लेकिन थोड़ा सा एक्टिव तो हुए हैं ये लोग, ऐसा देखने में आ रहा है, हल्का फुल्का एक्टिव हुए हैं। तो मे भी एक बंदा कम है जो उसकी कहते हैं ना कोरम पूरा हो जाएगा तो प्रक्रिया जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। तो मे भी जो आगे आने वाले हमारे सचिव साहब हों वो थोड़ा सा एक्टिव हो, थोड़ा सा यंग हो, तो ज्यादा चीजें मतलब बेरोजगारी की समस्याओं को समझ पाए। बाकी जैसी भी न्यूज आती है आपके सामने रख दी जाएगी, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये न्यूज है आपके लिए कि 3504 पदों पर जल्द होगी भर्तियां। इन्होंने मई में बोला है, अप्रैल चल रहा है, तो मई कहते हैं ना कि दिल्ली दूर नहीं है, मई जो है बहुत ज्यादा दूर नहीं है, मई में वैकेंसी आने की संभावना है। और मुझे लगता है इसके साथ साथ मई में जो आपकी कांस्टेबल वाली वैकेंसी है वो भी आपकी कांस्टेबल की वैकेंसी देखने को आपको मई में मिल सकती है। तो तैयारी एकदम जारी रखिएगा बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। बाकी आपकी जो वीडियो वाले बच्चे हैं, जो भी मतलब वीडियो वाले मेरे भाई बहन हैं, उन सभी के लिए कल एक क्लास लगाई गई है संडे को, जिसका मतलब टॉपिक वाइज क्लास है आपकी समास वाला। तो समास को बढ़िया आप क्वेश्चन हमसे पूछेंगे, हम क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, बढ़िया डिटेल में हम लोग समास पढ़ रहे होंगे वहां पे। तो कल सुबह दस बजे आना कतई मत भूलिएगा, कतई मत भूलिएगा। बाकी सभी लोगों के लिए वीडियो एग्जाम के लिए क्या किया गया है, एमडी क्लासेस के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे आपका हर हफ्ता एक टेस्ट जाता है, फुल मॉक टेस्ट, ठीक है ना। अच्छे लेवल के क्वेश्चन रहते हैं, हम लोग खुद क्वेश्चन सेलेक्ट करके वहां पे डालते हैं। तो एक बार सभी लोग टेस्ट जरूर दिया करिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और उसी टेस्ट का सोल्यूशन छह बजे शाम को UP Sangam by MD classes के Telegram, UP Sangam by MD classes के यूट्यूब चैनल पर होता है, ठीक है ना। तो जिन लोगों को भी आ, वीडियो एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है, सभी लोग जुड़ सकते हैं UP Sangam पे। और अगर जानकारी अच्छी लगे, जानकारी आपको मिलती रहती है तो लाइक सब्सक्राइब करते रहिएगा, शेयर वेयर भी कर दीजिएगा ताकि आपका सहयोग मिलता रहे और वीडियो एग्ज़ाम के लिए, कांस्टेबल के लिए हम लोग और ज़्यादा मेहनत कर पाए। Thank you so much, उम्मीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया रहा होगा। एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा सभी लोग कि कौन-कौन वीडियो की तैयारी कर रहे हैं और वीडियो की जो भी तैयारी कर रहे हैं तो कल बिल्कुल आना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक डलवा दिया गया है, समास वाली क्लास एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। और बाकी मॉक टेस्ट आपका होता है, आपको सुबह छह बजे मॉक टेस्ट मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। एमडी क्लासेस ऑफिशियल एप्लीकेशन पे ध्यान रखिएगा, एमडी क्लासेस ऑफिशियल एप्लीकेशन ही डाउनलोड करना है, वहीं पे आपको टेस्ट मिलेगा और कई सारे तमाम टेस्ट हैं जो आप फ्री में दे सकते हो। अब मैं मोटा मोटा अगर बात करूं, वीडियो के ही कई सारे ऐसे टेस्ट होंगे जो आप लोग दे सकते हो और विद सोल्यूशन आपको मिलेगा और उसकी वीडियो सोल्यूशन आपको UP Sangam by MD classes पे मिल जाएगा, जो कि हर संडे शाम को छह बजे से मॉडल पेपर का सोल्यूशन होता है। Okay, thank you so much, मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद सभी को, नमस्कार, जय हिंद।